अपने यूट्यूब चैनल आज हम बात करने वाले कैसे आप अपने ITC की रेंकिंग को बढ़ा सकते हैं और काफी अच्छा खासा revenue generate कर सकते हैं आपसे request है इस video को end तक जरूर दीखिएगा क्योंकि इसमें मैंने अपने experience है ITC की listings के और ITC पर sale करने का उनको सबको compress करके यहाँ पर जो content वो बहुत ही amazing होने वाला है और वीडियो को end तक जरूर दीखिएगा इसमें मैं secrets बताने वाला हूँ कैसे आप ITC पर अपने listing को rank करवा सकते हैं और अच्छी खासी sales generate कर सकते हैं जी हाँ guys चलिए Mac screen पर चलते हैं जैसा कि अप मेरी computer screen पर देख पा रहे हो यहाँ पर देखिए जब भी आप कोई new listing ITC पर डालते हैं तो एक ITC की जो algorithm है आपको temporary boost देता है temporary boost का मतलब है वो आपकी listing को promote करता है और जादा से जादा लोगों तो पहुंचाता है और जैसे जैसे उस पर लोग आते हैं या purchase करते हैं तो उसकी algorithm को एक positive sign मिलता है जिससे कि आपके listing को rank करने में help मिलती है so always जहान रखें जब भी आपको listing upload करें properly उसकी listing की images होनी चाहिए description, title, कुछ भी चूटना नहीं चाहिए क्योंकि हम जल्दी बाजी में starting में जैसा भी बनता है listing को upload करते हैं ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी है आपे visited आतो रहे हैं, purchase नहीं कर रहे हैं या फिर listing अच्छी नहीं है, it's a kind of YouTube, YouTube पे भी देखते हो आप जैसे ज़्यादा लोग आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को promote करता है तो same thing यहाँ पे it's a करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बेशता है बड़ देखता है कि लोग नहीं देख रहे हैं, interest नहीं ले रहे हैं तो यह क्या करता है कि negative rating score आपकी listing को मिल जाता है, जिससे वो ज़्यादा promote नहीं करता है आगया और आपके listing down हो जाती है, यह secret आपको कोई नहीं बताने वाला, so guys जब भी आप it's a के उपर काम कर रहे हो तो सबसे पहले आपको time लेना है अपना listing को proper images बनानी है, उसके description, tags, सब कुछ properly होने चाहिए क्योंकि जब आप list करोगे और वो temporary boosting के बाद जब bounce rate आपका बढ़ जाएगा, लोग तो आएंगे, बड़ purchases नहीं होगी और आगे उसको boost नहीं कर पाओ गया आप, got it, so ये गलती आपको नहीं करनी, number one and second चलते हैं, उसके बाद आपको relevant है, इटसी के जो main photos है, जो main photos आती है, जो सबसे पहले list कोई open करता है उसकी photo के उपर सबसे ज़्यादा आपको काम करना है, और जो main photo है, उसके उपर तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको दूसरे जो competitors हैं, उनका देखना है और उसके उपर mostly focus करना है, irresistible offer, मतलब आपका एक ऐसा offer होना चाहिए, जिससे बंदा सोचे ना कि खरीदने से पहले कि इसको लेने ना चाहिए, इसकी price भी जादा नहीं है और अच्छा offer मिल रहा है मुझे, तो इसको purchase कर लेना चाहिए, इन तीन चीज़ों पर आपको ध्यान करना है क्योंकि और जो first number point है, itsi का SEO, वो मैं आगे बताने वाला हूँ, SEO में आपको क्या ध्यान रखना है So, guys, यह दोनों चीज़े आपने ध्यान रख लिए, आपकी जो main photo है, उस पर focus करना है और जो आपका offer होने वाला है, कि आपने कोई bundle दिया है, या फिर आपकी जो price है, उसके अंदर आप क्या value प्रोवाइड कर रहे हो वो काफी important होता है, sales generate करने के लिए, so next screen पर चलते हैं, हम अब यहाँ पर है keyword in title and tags जी हाँ, आप देखते हो कि title के अंदर आप कुछ भी title लिख दोगे, rank करने लग जाए, ऐसा नहीं होता है उसमें tags का options होता है, listing में उसको भी कैसे आपको क्या relevant tags डालने चाहिए, क्या title डालना चाहिए, वो मैं आपको आगे बताने वलाओ जो आप डालोगों, एक तो relevant होना चाहिए उस listing से, और एक unique होना चाहिए, और descriptive मतलब थोड़ा detail में होना चाहिए, एक छोटा सा word नहीं होना चाहिए, title या text के अंदर next चलते हैं, ये keyword को कैसे आप find out करेंगे, कैसे keyword को रखना चाहिए जैसा आप मेरी computer screen पे देख रहे हो कि जादतर लोग क्या करते हैं कि long tail keyword पे focus ना करके short keywords पे focus करते हैं जैसा क्योंकि उस पे ज़्यादा searches होते हैं, जैसे बहुत सारे लोग planner लिखते हैं, खाली planner पे search करते हैं बहुत सारे लोग title के अंदर planner करके ही put कर देते हैं, आपको initially अगर आप newbie है, इटसी पे आपको ये गलती नहीं करनी है, long tail keyword पे काम करना है, जैसा आप देख पारे हो, कि planner लिखा तो उस पे काफी searches आ रहे हैं और second screen में देख पारे हो, फिर लिखा हुआ है business planner, उसके अंदर कम searches है, फिर उसके next screen में लिखा हुआ है pink business planner, तो उसमें बहुत ही कम searches है, बट आपको हमेशा क्या करना है, कि pink business planner ही अपने title और text के अंदर use करना है, ये मैं example दे रहा हूँ, आपकी listing के लिए आप कुछ और च तीनों चीज़े आपको समझ में आगई है, आपको ये गलती नहीं करना है, कि छोटे टैग से keywords को insert नहीं करना है, ऐसा keyword insert करना है, ये title लिखना है, जिसमें team ये चार्ण, जो आपके छोटे keywords है, वो भी इसमें insert हो जाए, इसमें इंसर्ट हो जाए, अब नेक चलते है, अब के product को buy करें, ये काफी important चीज़ है, जो इसको ignore नहीं करना है आपको, and second वापिस मैं बढ़ी बता रहा हूँ कि आपको एक amazing offer बनाना है, सो समझ के pricing रिकनी है, उसमें क्या product दे रहे हैं, कितने images दे रहे हैं, क्या उसकी value है, वो सारी चीज़ों पे भी काम करना है आपको, so relevant आप जाते से ज़्यादा product को sell कर पाएंगे, and last and amazing thing, Pinterest idea pins के groupie मैंने काफी अच्छे revenue जनरेट किये हैं, Etsy के उपर, so आप चाहते हैं, मैं इसके उपर detail में video बनाऊं कि Pinterest से, आप कैसे traffic ला सकते हैं, अपने Etsy store पे, so guys, मुझे description में और comment में बता सकते हैं, कि आप अगर Pinterest के idea pin पे मुझे, आप लोगों को video देना चाहिए, detail में, so ये भी मैं next video बना सकता हूं, and जो जो चीज़े मैंने बताईए, मैं फिर से आपको repeat कर देता हूं, जाना ताकि आपको remind हो जाए, सबसे पहले, आपको अपनी listing को properly research करके, complete करके ही upload करना है, live करना है, उससे पहले live नहीं करना है, क्योंकि अगर negative score मिल गया, HC के platform पे तो आप rank नहीं कर पाएंगे, and डूसरी चीज़, आपको long tail keywords पे काम करना है, जिससे short tail keyword भी cover हो जाएंगे, आपकी जो main photo है, HC के product की, वो उसको आपको main focus रखना है, and डूसरा है, आपके जो offer है, जो irresistible offer है, उसके उपर काम करन है कि value for money है की नहीं है, and other competitors को भी check करना है, and title and keywords का मैंने आपको बता ही दिया, and idea pinch पे मैं आपको next video दूँगा, और उसके आप details में देख पाएंगे कि इसके अंदर क्या है, so guys मिलते है next video में, till then bye bye, see you